नमस्कार दोस्तों, ibps ने अपने क्लर्क के पदों के लिए नया नोटिफिकेशन पब्लिश कर दिया है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में जानकारी देखेंगे, नोटिफिकेशन को रीड करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, IBPS CRP common requirement process clerk की भर्ती का नोटिफिकेशन पब्लिश कर दिया है। दोस्तों, इसमें अलग-अलग स्टेटों की अलग-अलग पोस्ट दी हुई हैं, सारे स्टेटों से भर्ती निकाली गई है। दोस्तों, एज है 20 से 28 साल के युवा अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करूं तो दो, दोस्तों मिनिमम डिग्री तो आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आपकी डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें मैं आपको सारा कुछ बताने वाला हूं, कैसे नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, कैसे अप्लाई करना है, सारा कुछ इस वीडियो में आपको बन जाएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपने ही मोबाइल में गूगल क्रोम को सर्च करना है। आपके सामने नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप जो भी वैकेंसी अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ से आपको, यहाँ से आप नोटिफिकेशन उसका डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आई हुई है probationary officer management training X की, सीआरपी सर्कल में आई हुई common requirement process for circle credit ten CR, जो भी आपको जितने जो भी नोटिफिकेशन नया अपडेट हुआ है वहाँ यहाँ पर आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों, C R P R R clerk की जो नोटिफिकेशन आया हुआ है उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलते हैं नोटिफिकेशन की ओर। दोस्तों, नोटिफिकेशन हमने डाउनलोड कर लिया, institute of banking personnel selection IBPS का ये जो CRP clerk का एग्ज़ाम है उसका नया नोटिफिकेशन अपडेट हो चुका है, जिसकी लास्ट डेट आपको बता चुका हूँ मैंने, 1/8 तारीख तक आपके अप्लाई फॉर्म भरेंगे। दोस्तों, इसमें साफ लिखा हुआ है कि आप ऑनलाइन मोड ऑनलाइन से ही अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर पब्लिशिंग डेट 12/7 दी हुई है और क्लोजिंग डेट भी मैं आपको बताता हूँ, 8 तारीख इसकी लास्ट डेट रखा गया है। आगे देखते हैं एलिजिबल क्राइटेरिया क्या है। तो दोस्तों, आपको national Indian national कि आपके इंडिया के सिटीज़न होने चाहिए, subject of Nepal, subject of Bhutan और तिब्बत रिफ्यूज़ और who come over the India before first January उन्नीस सौ बासठ, मतलब एक जनवरी उन्नीस सौ बासठ से आप इंडिया में रह रहे हैं तो आप इसका एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों एज रिलैक्सेबल है, पाँच साल के लिए एस टी एस सी के लिए, तीन साल के लिए O B C, O B C के लिए दिया हुआ है और एक्स सर्विस मैन के लिए प्लस तीन साल है और आठ साल का भी एस टी एस सी है जो उनको भी दिया जाएगा। आगे देखते हैं दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो दोस्तों a degree graduation in any discipline of university recognised by government of India और any equivalent qualification recognised as such by a central government. तो दोस्तों आप स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कोई भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आपका ग्रेजुएशन होना कंप्लीट लगेगा। और आगे मैं इंस्टॉल करता हूँ, आगे क्या लिखा हुआ है मैं आपको सारा कुछ बताता हूँ। जो मेन मेन टॉपिक है मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूँगा। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें क्योंकि अंत में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताने वाला हूँ इस वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों आपका एग्ज़ाम किस तरह होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है इंग्लिश लैंग्वेज पूछी जाएगी, नंबर एबिलिटी, रीजनिंग एबिलिटी, ऐसे टोटल सौ क्वेश्चन आएंगे और आपके सौ मार्क्स होंगे। आपका टाइम लिमिट होगा साठ मिनट का, आपका टाइम टाइम लिमिट डिसाइड किया गया है। ठीक है, आगे देखते हैं क्या है। सेकंड एग्ज़ाम जो मेंस एग्ज़ाम होगा उसमें आपको general financial awareness, general English, reasoning ability and computer aptitude और कॉम्पिटिटिव एप्टीट्यूड होगा, जो कि टोटल एक सौ नौ क्वेश्चन, एक सौ नब्बे क्वेश्चन होंगे। मिनिमम मार्क्स दो सौ का होगा। इसमें दोस्तों आपका टाइम लिमिट एक सौ साठ मिनट का होगा, मतलब लगभग दो ढाई से दो ढाई घंटा। आगे देखते हैं आगे क्या हुआ है, क्या लिखा हुआ है। दोस्तों नोटिफिकेशन बहुत ही लंबा है, तो आइडेंटिफिकेशन के लिए आपके पास Aadhaar card, voter ID, passport photo, PAN card, passport है ना, और permanent driving licence, voter ID, bank passbook, photograph, ये सब आपके पास आइडेंटिटी प्रूफ के लिए होना बहुत ही ज़रूरी है। और आगे देखते हैं आगे क्या है इम्पोर्टेंट। तो आप दोस्तों अप्लाई कैसे कर सकते हैं, तो दोस्तों आपको अप्लाई बारह आठ, बारह सात, सॉरी, बारह सात से एक आठ तक आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बीच ऑनलाइन लिंक चालू रहेगी, आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों फ़ोटोग्राफ का साइज़ रहेगा ये four point five C M into three point five C M का फ़ोटो अपलोड आपको करना होगा। साथ ही आपको ग्रेजुएशन की मार्कशीट भी सप्लाई अप्लाई करना पड़ेगा, सबमिट करना पड़ेगा। दोस्तों पेमेंट मोड ऑनलाइन होगा, आपका ऑफलाइन कोई भी चालान नहीं लिया जाएगा। दोस्तों फ़ीस की बात यह है कि दोस्तों आपको एक सौ पचहत्तर रुपये प्लस जीएसटी रहेगा और एट फाइव ज़ीरो ये आपका एक सौ पचहत्तर रुपये आपके लिए S T S C P W D के छात्रों के लिए रहेगा और आठ सौ पचास रुपये जनरल के लिए रहा जा रहेगा।
दोस्तों, नोटिफिकेशन में ये साफ पोस्ट डिसाइडेड की गई हैं, कौन से स्टेट में कौन सी बैंक में कितनी पोस्ट निकाली गई है, ये सारा कुछ लिखा हुआ है। आप लिंक को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ से भी डाउनलोड करके आप अपना स्टेट और अपनी बैंक, जो सी आपको बैंक में सिलेक्शन चाहिए वो इससे आप देखकर अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखते हैं और क्या है। दोस्तों, नोटिफिकेशन के आगे ही एग्ज़ाम सेंटर दिए हुए हैं कि आप कौन से स्टेट में कौन से आपके कौन सा ज़िला आपके घर के पास पड़ता है, आप उस अपने स्टेट के हिसाब से अपना एग्ज़ाम सेंटर चूज़ कर सकते हैं। फ़ोटोग्राफ का साइज़ मैंने आपको बता दिया है और कोई इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट नहीं है इसमें, सारा कुछ जो पहले था वो ही लगने वाला है, आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह। दोस्तों, जैसे कोई कैंडिडेट डिसेबल हैं तो उनको डिसेबल का सर्टिफिकेट, डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट भी अपलोड करना पड़ेगा और उसके लिए एक अलग फॉर्मा दिया हुआ है, उसको आपको अप्लाई करके स्कैन करवाना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये था नोटिफिकेशन। आप जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दें और डेट बहुत डेट बहुत कम बची है, एक आठ को आपका अप्लाई ऑनलाइन होना बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा बिल्कुल बताएं, कमेंट ज़रूर करें, दोस्तों को शेयर बिल्कुल करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे ही दोस्तों नए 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 goverment job के नोटिफिकेशन में अक्सर ही लाता रहता हूँ। जय हिंद।